स्टूडेंट्स, मैं हूं Santosh Nahake और मेरी इस यूट्यूब चैनल Santosh Nahake में आपका स्वागत है। तो अभी क्या हो गया, कल मैंने एक वीडियो बनाया था ना इसी का, टू सर्व विथ लव, तो जो लास्ट में यूनिट फोर का स्टैंडर्ड ट्वेल्व का जो है, तो कल हमने आधा पढ़ा था, अभी हम इसे देख रहे हैं समरी ऑफ द नॉवेल। ये जो नॉवेल है इसके बारे में हम समरी देखेंगे। हम्म, तो क्या होता है ना, देखो अभी to sir with, to sir with love is a work of fiction. ये फिक्शन है based on the life of the author. ये किसके ऊपर, किसके जीवनी के ऊपर है? ब्रेथवेट, हाँ? ये है ई आर ब्रेथवेट, इनके जीवनी पर ये है। द मेन कैरेक्टर, इसका मेन कैरेक्टर क्या है? द मेन, ये क्या चीज़ है? ये नॉवेल जो है ऑटोबायोग्राफी है, ये आत्मचरित्र इन्होंने लिखा है खुद। The main character E R Braithwaite works as an engineer, engineer. तो ई आर ब्रेथवेट जो थे ना, वो वर्क काम करते थे एज, एज इंजीनियर, इंजीनियर के जैसे वो तौर पर, इंजीनियर के पद पर वो थे, काम करते थे इंजीनियर के। Is an oil refinery, oil refinery, तो रिफाइनरी जो थी ऑयल रिफाइनरी, वहाँ पे वो काम करते थे। तो ही serve in the royal British, he serve, उन्होंने अपनी सेवा दी in the royal British air force, air force में उन्होंने अपनी सेवा दी इन द वार। जब युद्ध हुआ तो उन्होंने वो सैन्य में शामिल हुए एज क्या, तो एक सैनिक के तौर पर काम उन्होंने वहाँ पे किया। आफ्टर द वार, यानी लड़ाई खत्म होने के बाद में, बीइंग अ ब्लैक पर्सन, अब क्या हो गया, लड़ाई खत्म हो गई, आ, तो आफ्टर द वार, तो ये आफ्टर यानी होता है बाद, उसके बाद में लड़ाई खत्म होने के बाद में तो वो कैसे व्यक्ति थे, ब्लैक पर्सन थे, हाँ, उनका जो फेयर था वो कैसे था, वो उनका चेहरा मतलब उनकी बनावट ब्लैक थी। तो ही was unable to find employment, मतलब वो युद्ध के बाद में फिर उनको नौकरी से निकाला गया जितने भी सैनिक थे। तो अब ये काले थे तो इन्हें नौ दूसरी जॉब करना या दूसरा नौकरी जो है उसके लिए उन्हें बहुत परेशानी उठानी पड़ी। To find employment. As at last, as a last resort he applied in a school. अब आखिरी में क्या हुआ, फिर उन्होंने कोई उनके पास में चांस नहीं था, मौका नहीं था, तो उन्होंने एक स्कूल में अप्लाई किया to become a teacher. Teacher के तौर पर उन्होंने नौकरी अप्लाई किया। और सरप्राइजिंगली, और आश्चर्य की बात देखो, he is accepted at the Greenslade school. तो ये जो स्कूल है Greenslade school in London, London की जो स्कूल है East End, and is set to teach the senior classes, और उनका चयन हो गया है सीनियर क्लास में पढ़ाने के लिए, senior classes of the school. Though while reading the novel, तो ये जब ये नॉवेल हम पढ़ते समय, वाइल रीडिंग, वाइल यानी के समय, के दौरान, while reading the novel we have to understand that, हमें समझना पड़ेगा कि that the time period in which the story takes place, हाँ, तो हमें समझना पड़ेगा कि ये जब ये सच्ची घटना घट रही थी, take place is very important, यानी वो समय, वो दौर कैसा था, ये हमें समझना बहुत ज़रूरी है। Braithwaite find that even though he considered himself British, जो ब्रेथवेट थे ना, फाइंड उनको लगा, उन्हें समझ में आया that even though he considered, वो खुद को समझते थे क्या, ब्रिटिश, हाँ ब्रिटिश समझते थे, and has serve in the Royal Air Force, और उन्होंने अपना जो समय है, अपना जीवन रॉयल एयरफोर्स में भी दिया। राल्फ, हाँ, the English do not consider, पर जो इंग्लिश लोग थे, अंग्रेज जो थे, do not consider him to be one of them, उनको ये ब्रेथवेट को अपने जैसा, अपना देश का नहीं समझते थे। This leads Braithwaite to feel bitter, और इसी के कारण उनको कैसा लगता था, फील बिटर, यानी उनको बहुत बुरा लगता था। बिटर यानी कड़वा, तो बुरा लगता था about the English and colonialism, English और उनका जो उपनिवेशवाद था उसके बारे में उन्हें बहुत बुरा लगता था। As well as about his white student, as well as his, about his white student, और जो स्कूल में पढ़ाते थे तो उन्हें वो बहुत बुरा लगता था कि उनके मतलब उनको भेदभाव किया जाता है, डिस्क्रिमिनेशन। हाँ, ब्रेथवेट्स टीचिंग पोजीशन, तो Braithwaite teaching position starts out रफली, तो उनका जो टीचिंग का काम था वो शुरू हुआ, तो क्या हो गया, पोजीशन स्टार्ट्स रफली, तो रफ यानी बहुत बुरी तरीके से उन्हें जो है सम्मान मिला, मतलब उनका व्यवहार जो बच्चों का था वो बहुत ही बुरा था। एंड एम्बेरस्ड यानी शर्मिंदा होना, एम्बेरस्ड यानी शर्मिंदा। तो दोस्तों आपको भी इस तरह की मीनिंग जो है बहुत सारी निकालना है। Daily we have to study and we have to take meanings to understand very well. तो रफली एंड अब क्या हुआ, उनका जो पोजीशन था वो रफली and embarrassed time and again he considered his student disrespectful, ill mannered. तो वो जो स्टूडेंट थे वहाँ के कैसे थे, वो डिसरिस्पेक्टफुल थे। डिसरिस्पेक्टफुल यानी जो विद्यार्थी वहाँ से अलग-अलग जगह से निकले हुए थे, तो मतलब और इल मैनर्ड थे, यानी सुसंस्कारी विद्यार्थी नहीं थे वो एंड मिसचीवियस यानी और बदमाश जो बच्चे थे अलग अलग स्कूल से निकले हुए, वो वहाँ पर वो पढ़ने आए थे। While his student considered him to be an और जो स्टूडेंट थे उन्हें क्या समझते थे? कंसिडर मानना him to be an arrogant outsider arrogant arrogant यानी होता है अभिमानी। तो वो जो स्टूडेंट थे उन्हें बहुत अभिमानी समझते थे आउटसाइडर बाहर का एक अभिमानी व्यक्ति आया है ऐसा। अनफैमिलियर वो अपने फैमिली के, अपने राष्ट्र का व्यक्ति नहीं समझते थे अनफैमिलियर और परिवार का भी नहीं समझते थे। With the social environment in which in which they have grown up in which they have जिस तरीके के माहौल में वो पैदा हुए थे, वो वैसा ही उन्हें वो समझ रहे थे। The student harass harass the student harass यानी जो विद्यार्थी उन्हें परेशान करते थे him from the him from day one तो उस पहले ही दिन से उन्हें परेशान करने लगे थे slamming slamming their desk during his lecture तो जैसे ही वो पढ़ाने जाते थे ब्रेथवेट तो स्टूडेंट जो थे वो अपने टेबल जो है डेस्क जो है, वो बजा, जम जम के आवाज़ से बजाते थे during lecturer using foul using foul language and bullying him परेशान करना। यानी जो उनकी लैंग्वेज थी बहुत ख़राब थी, ख़राब शब्दों में वो बातें करते थे, उन्हें टॉर्चर करते थे एंड बुलिंग हिम परेशान करते थे टू अ ग्रेट एक्सटेंट यानी ग्रेट एक्सटेंट वो मतलब जैसे कि स्टूडेंट की सीमा कोई रहती है अपने टीचर के प्रति, उससे भी वो बदतर जो व्यवहार उनसे किया करते थे। Great extent even the girls even the girl student do not spare तो यहाँ लड़के जो होते थे, उनके साथ साथ लड़कियाँ जो थी स्कूल क्लास की, वो कोई भी मौका नहीं छोड़ती थी हम्म, कोई भी चीज़ जो समय वो नहीं बचाती थी उन्हें परेशान करने का। A moment to harass Braithwaite in a in a reaction to that Braithwaite verbally scolds the girls to that Braithwaite तो Braithwaite verbally scold the girls for acting in an unladylike manner तो तब ब्रेथवेट को गुस्सा आता था और ब्रेथवेट वर्बली स्कोल्ड चिल्लाते थे उनको Braithwaite the girls for acting in a unladylike manner तो उनके इस व्यवहार, लड़कियों के इस ऐसे व्यवहार पर वो ब्रेथवेट उन्हें चिल्लाते थे and being unruly the class और जो क्लास में इस तरीके का उपद्रवी उद्दंड तरीके का माहौल था, उसके लिए वो बच्चों को चिल्लाते थे।
When when he understand that his outburst, हाँ, फिर बहुत समय के बाद में भी उन्हें पता समझ में आया कि that his outburst यानी उसके उनके ऐसे व्यवहार से, आउटब्रस्ट आवेग से, हैज़ not gained him, तो उन्हें लगा, उन्हें पता चला कि उन्हें कुछ प्राप्त होने वाला नहीं है। Respect and cooperation from the student, तो ही changes his teaching and handling tactic. तो बाद में उन्होंने अपना जो बिहेवियर वो चेंज किया, उन्होंने अपना तरीका बदला बच्चों को हैंडल करने का, handling and tactic. Tactic means होता है रण कौशल्य, यानी उन्होंने अपना पूरा कौशल्य जो था तरीका बदल दिया उन्हें सुधारने का। एंड डिसाइडेड, फिर डिसाइड किया उन्होंने, क्या डिसाइड किया, decide, decide to, decide to interact, यानी उन्होंने बातचीत करने का तरीका जो है, व्यवहार करने का तरीका बदल दिया। With them as, as through they are, as through they are adult. कैसा व्यवहार उन्होंने किया, फिर ऐसा बातचीत करने लगे जैसे स्टूडेंट जो है वो मैच्योर हो चुके, बड़े हो चुके हैं, एंड रिस्पेक्टेबल पर्सन, और कोई वो आदरणीय व्यक्ति है, ऐसे उन्होंने उनसे विद्यार्थियों से बात करना शुरू किया। ही, ही requires, he requires every girls be referred, और उन्होंने, उन्हें लगा रिक्वायर तो ज़रूरत है उनको गर्ल्स, और उन्होंने लड़कियों को मिस कहकर, miss and that his student call him sir, हाँ, और लड़कों को सर कह के वो रिस्पेक्ट देने लगे, रिफर्ड, उन्होंने ये तरीका अपनाया। At first the student find this level of difference, तो सबसे पहले तो स्टूडेंट को लगा, क्या लगा, समझ में आया। At first the student find this level of difference ridiculous, ridiculous यानी बहुत ही हास्यास्पद, मजाकिया लगा, एंड अननेसेसरी। हम्म, ये पहली बार उन्हें स्टूडेंट को ऐसा लगा। हम however they came around after only a few weeks, तो एक हफ्ते के भीतर ही उन्हें क्या ऐसा महसूस हुआ, completely changing both their hygiene and their attitudes toward one another. तो जि-, जिस तरह से ब्रेथवेट ने अपना बातचीत का तरीका बदला, अपनी क्या, हम्म, टैक्टिक बदली, तो बच्चों के व्यवहार में बहुत एक हफ्ते के अंदर ही व्यवहार में बहुत ही फ़र्क उन्हें पता चला, दिखा उनको, और उनके एटीट्यूड में, उनका व्यवहार जो था, एटीट्यूड था और हाइजीन था, उसमें बहुत उन्हें फ़र्क दिखाई दिया। This marks the success, this mark the success of Braithwaite in handling the student in a very amicable way. और इस तरह से क्या हुआ, this mark, इस तरह से उनकी सफलता का जो, अ, मार्ग था वो खुल गया। और स्टूडेंट इन वेरी एमिकेबल, और स्टूडेंट में और, अ, ब्रेथवेट में मैत्रीपूर्ण जो पुल था या मैत्रीपूर्ण व्यवहार जागृत हुआ। तो इस तरीके से और आगे में जो है ये समरी है इस लेसन नोवेल की तो हम आगे देखेंगे। तो कंटिन्यू रहिए next continue it will be continue. Thanks for watching this video.